Hello guys, welcome to back my channel. आज हम आपको एक बढ़िया सा suji का dosa बनाना सिखाएँगे। हमने एक कटोरी suji ले ली है और इसमें एक चम्मच बेसन का और एक चम्मच गेहूँ का आटा। आप चाहे तो चावल का आटा भी ले सकते हो। हमने अच्छे से इसे एक मिनट के लिए ब्लेंड किया है। अब ये अच्छे से स्मूथ पाउडर बन गया है। अब हम इसका स्मूथ पेस्ट बनाएँगे। आपने एक कटोरी suji ली है तो आपने एक कटोरी ही दही लेनी है। दही को इसमें डाला और इसे अच्छे से ब्लेंड करना है। ब्लेंड काफ़ी टाइम करना, मतलब पाँच मिनट आपको ब्लेंड अच्छे से, से करना चाहिए। इसमें कोई गांठ नहीं रहनी चाहिए। इसे ब्लेंड करने अभी इस फॉर्म में हो जाए तो इसे दस मिनट के लिए ढककर रख दें। ये देखिए इस तरह से। अब हम इसे ढक देंगे पूरे दस पंद्रह मिनट के लिए। यहीं हमने पैन गर्म कर लिया है। इसमें थोड़ा सा घी डाला। अब हम इसमें डालेंगे जीरा। जीरा मैंने लिया है हाफ टी स्पून। जीरा जब भून जाए तो हम इसमें मस्टर्ड सीड डालेंगे। मैंने हाफ टी स्पून से थोड़ी सी कम ली है मस्टर्ड सीड्स। अब मैंने वो डाली मस्टर्ड सीड्स। जब मस्टर्ड सीड्स झनक जाए अच्छे से तो हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च, धनिया पाउडर। धनिया पाउडर और हरी मिर्च दोनों ही हम इसमें डालेंगे। धनिया जो हरी मिर्च अच्छे से बारीक काटी हो इस तरह से। जब चाहे चटक जाए मसाला अच्छे से भुना जाए तो हम इसमें प्याज डालेंगे। प्याज मैंने थोड़े से मोटे काटे हैं। अब हम इसे गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएँगे अच्छे से। इसे ज़्यादा हम नहीं पकाएँगे क्योंकि इसका थोड़ा सा क्रंचीपन सा रहने देंगे। अब ये गोल्डन हो चुके हैं। इसमें मैंने आधा चम्मच हल्दी डाली है और गरम मसाला।
Red chilli powder half teaspoon, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हो, जितना आपको पसंद है, कम ज़्यादा कर सकते हो। नमक टेस्ट अनुसार। इसे अच्छे से भूने मसाले को। जब मसाला अच्छे से भून जाए तो इसमें हमने बॉइल्ड पोटैटो डाले हैं। पोटैटो हमने अच्छे से मैश नहीं किए, थोड़े से आधे मैश किए, आधे पीसेस में रखे हैं। बस हम इसे थोड़ा सा मैश करेंगे और थोड़ी पीसेस फॉर्म में रखेंगे। अब हम अपना बैटर चेक करेंगे। इसे दस मिनट हो चुके हैं। बैटर काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। दही ऑब्ज़र्व कर लिया suji ने। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। धीरे धीरे पानी डालेंगे। इसका स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए, इसमें कोई लम्प्स नहीं होना चाहिए, ये स्मूथ बैटर होना चाहिए। अब हमने आधा चम्मच मीठा सोडा डाला है और थोड़ा सा इसमें पानी डाला है। जब इसमें बबल्स उठे, तब बबल्स बंद हो जाए उठने, तब तक हम इसे अच्छे से मैश करेंगे, इसे अच्छे से ब्लेंड करेंगे। पूरा स्मूथ पेस्ट होना चाहिए, फिर ही आपका dosa अच्छा बनेगा। अब हम इसमें नमक टेस्ट अनुसार डालेंगे। हमारा तवा गर्म हो चुका है। हम अब इसमें एक चम्मच घी ऐड करेंगे बैटर में। जब आप dosa बनाओ तभी घी को ऐड करना है, पहले नहीं करना। बैटर आपका रेडी होना चाहिए, पैन और आपका तवा भी गर्म होना चाहिए। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसे थोड़ा ठंडा करेंगे तवे को और इसे कॉटन क्लॉथ से साफ़ कर देंगे। अब हम इसमें dosa बैटर धीरे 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 डालेंगे। जिन्हें नहीं भी आता वो भी अच्छे से बना लेगा, क्योंकि हमारे जो चैनल में जो भी वीडियो हम डालते हैं वो रियल होती है। ये नहीं दिखाया कुछ और बन कुछ गया, ऐसा नहीं होगा। जैसे जैसे आप मेरी इंस्ट्रक्शन फॉलो करोगे आपकी डिश वैसे ही बनेगी। अब मैंने इसमें घी डाला है। जब इसका ब्राउन सा कलर आपको साइड में दिखे तभी हम इसमें पलटेंगे, उससे पहले हम इसमें मसाला ऐड करेंगे।
ये देखिए, dosa अच्छे से बन चुका है, क्रिस्पी हो चुका है। ये मसाला मैंने ऐड कर दिया है। आप चाहे तो कोई आ, कोई मटर वगैरह इसमें भी डाल सकते हो, कुछ भी veg भी ऐड कर सकते हो मसाले में, जो भी आपको पसंद हो। इस तरह से मैश कर कर हम इसे अच्छे से डोसे पर लगा देंगे। अब हम धीरे से डोसे को पलट, इसके ऊपर अच्छे से थोड़ा सा धीरे से आप इसे पलटें। काफ़ी क्रिस्पी बना है हमारा dosa, काफ़ी अच्छा कलर आ गया है। इंस्टेंट बनने वाला dosa है, कोई ज़्यादा इसकी प्रिपेयर नहीं करनी पड़ेगी आपको। suji का मिनटों में बनने वाला dosa है, इतना टाइम तो बाज़ार में जाने में लग जाता है। तो हमारा dosa ऑलरेडी प्रिपेयर हो चुका है। अब हम इसे सर्व करते हैं। ये काफ़ी क्रिस्पी है, क्रंची है, खाने में tasty है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Thank you for watching और इन्जॉय कीजिए। Thank you.